2024 या 2025 आप जब भी ctet में फॉर्म अप्लाई करने का सोच रहे हैं और जब भी ये वीडियो देख रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए ही है। अगर देखिए इस टाइम क्या हो रहा है कि ctet में सब कह रहे हैं कि पहले से ज़्यादा जो पेपर है वो बहुत ही ज़्यादा टफ आने लगा है, डिफिकल्ट आने लगा है। अब मेरी बात ध्यान से सुनिए, अगर आप पहली बार ही ctet में अपीयर होने का सोच रहे हैं तो फिर एक बात सोचिए, जब आपने कोई एग्जाम दिया ही नहीं है तो आपको क्या पता है कि पहले से ज़्यादा डिफिकल्ट लेवल है या ईजी लेवल है। और आप तो जानते हैं दिन पे दिन कंपटीशन बढ़ता चला जा रहा है, तो डेफिनेटली सिंपल सी बात है कि ctet में, ctet में भी इतने सारे लोग फॉर्म अप्लाई करते हैं, थोड़ा सा लेवल अगर अबव हो गया है तो आपको उसके अकॉर्डिंग प्रिपरेशन करनी पड़ेगी। रोना रोने से तो नहीं निकलने वाला है ctet, है ना। तो इसलिए क्या है कि आपको अगर आप फर्स्ट टाइम इस ctet में अपीयर होने जा रहे हैं तो आप अपनी तैयारी इतनी अच्छी लेके चलिए कि आपके फर्स्ट टाइम में ही 90 प्लस मार्क्स तो आ ही जाए। मेरे कितने मार्क्स आए थे, मैंने भी फर्स्ट टाइम ही ctet अप्लाई किया था, तो उसमें जैसे कि आप जानते हैं कि लेवल तो तब भी डिफिकल्ट था क्योंकि पहले जो ऑफलाइन ctet होता था वो थोड़ा ईजी लेवल का आता था, बट ऑनलाइन पैटर्न में काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्टी आने लगी थी, जैसा कि मैंने लोगों से सुना है। बट मेरे लिए फर्स्ट टाइम था तो मुझे क्या पता पहले कितना ईजी आता था, बाद में कितना डिफिकल्ट आया है। मैंने फर्स्ट टाइम ctet दिया तो मेरी तैयारी जिसके अकॉर्डिंग होगी वैसे मेरे मार्क्स आएंगे, उसके अकॉर्डिंग मैंने जैसे कि वीडियो बना रखी है, आप देख सकते हैं कितने मार्क्स आए थे, कितने दिनों की तैयारी थी, क्या स्ट्रेटजी थी। तो आप भी अपनी तैयारी इतनी अच्छी करके चलिए फर्स्ट टाइम जो भी अपेयर हो रहा है कि उनके भी 120 प्लस 130 प्लस मार्क्स पहली बार में डेफिनेटली आ सकते हैं। लेकिन अब मैं उनकी बात कर लूँ जो लोग दूसरी या तीसरी बार ctet अप्लाई कर रहे हैं या जिनका एक बार में अभी तक क्वालिफाई नहीं हुआ है, तो मेरी बात ध्यान से सुनिए। आप लोगों का ऐसा नहीं है कि ctet डिफिकल्ट है, थोड़ी सी कहीं जो भी कुछ कमी रह गई हो ना तो उसको टॉपिक वाइज आप एनालिसिस करके देखिए कि किस टॉपिक में आपका मार्क्स ज़्यादा कट रहा है। उसके अकॉर्डिंग क्या है, जब आप टॉपिक वाइज चीज़ों को एनालिसिस करेंगे तो आपको समझ में आएगा कि कहाँ पे क्या कमी है, उसको अगर आप सुधार लेंगे तो डेफिनेटली आपके मार्क्स भी काफ़ी अच्छे आएंगे और बहुत ही अच्छे मार्क्स से ctet qualify हो जाएगा। अब देखिए, जैसे कि आप जानते हैं, आप अगर एक दो बार में ctet qualify नहीं कर पाए तब भी आपके लिए तो प्लस पॉइंट है, क्योंकि आपने एक दो बार ctet में एग्जाम में बैठ के उसका पैटर्न समझा है, उस एग्जाम्स को अटेम्प्ट किए हैं, पेपर वन हो या पेपर टू हो, आपने अटेम्प्ट किया तो आपको पता है कितना कंटेंट किस लेवल का आता है, क्या सीडीपी आती है। अब अगर आप पढ़ने जाएंगे तो आपको डेफिनेटली प्रॉफिट ही होगा क्योंकि आप क्वेश्चंस पहले ही देख चुके हैं। इस तरीके से आप भी अपनी स्ट्रेटजी बना सकते हैं, बट कम से कम आपको ctet कम से कम दो महीने तो पढ़ना ही पड़ेगा अगर आपका अभी तक क्वालिफाई नहीं हुआ है। और जो लोग पहली बार ही ctet में फॉर्म अपीयर करने जा रहे हैं तो वो लोग क्या करें, कम से कम आपको एक महीने का टाइम तो देना ही है। इवन अभी तो आपके पास बहुत सारा टाइम है तो आप बहुत ही अच्छे से उसको पढ़िए जिसके आप, जिसकी वजह से आपके 130 प्लस मार्क्स आ, आ सके। बट अगर आप ये वीडियो तब देख रहे हैं कि जब ctet में बहुत ही कम टाइम बचा है ctet exam होने में, तो डेफिनेटली अगर आप फर्स्ट टाइम पढ़ रहे हैं बट आपको कॉन्सेप्ट्स को एकदम क्लियर करके पढ़ना है, उनके कॉन्सेप्ट्स पढ़ने के बाद में प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को ज़रूर सॉल्व करना है, टॉपिक वाइज भी और मिक्स्ड क्वेश्चन भी। इससे आपको समझ में आएगा ना कि कहाँ पे आप अटक रहे हैं, कहाँ पे कमी है। जब तक आप ये नहीं करेंगे तब तक तो ctet डिफिकल्ट है, लेकिन अगर आपने ये सारी चीज़ें अप्लाई करनी है अपनी स्टडीज़ पे तो डेफिनेटली ctet डिफिकल्ट नहीं है, क्योंकि ctet के अलावा भी अगर आप गवर्नमेंट जॉब में जाना चाह रहे हैं तो आपको और भी कई सारे एग्जाम्स देने हैं, उसके बाद ही आप क्वालिफाई माने जाएंगे। और उसको क्वालिफाई करने के लिए जब ctet का लेवल ही आप इतना डिफिकल्ट मान के चलेंगे तो बाकी के एग्जाम्स कैसे, जैसे कि आप जानते हैं बाकी के एग्जाम्स में जीएस, मैथ्स और कई सारी चीज़ें आती हैं। जीएस का तो कोई अंत ही नहीं है, कितने क्वेश्चंस कहाँ से आ जाए, कौन सा टॉपिक आ जाए। उस तरीके से आपको ctet में पता है सिर्फ पांच ही सब्जेक्ट्स तो पढ़ने ना। सबसे पहले आप सीडीपी पढ़िए, क्योंकि सीडीपी से आपको बाकी के जो चार सब्जेक्ट्स हैं उनकी पेडागॉजी को समझने में बहुत आसानी होने वाली है। सबसे पहले आप सीडीपी कंप्लीट कीजिए, उसके बाद में आप बाकी के सब्जेक्ट्स पे जाइए। और मैथ्स में आपको पता है कंटेंट इतना हाई लेवल नहीं आता है, ईजी ही रह, रहने वाला है। और बाकी का ईवीएस वगैरह जो भी है बहुत ईजी है। बस आप क्या करिए, कोई एक बढ़िया टीचर यूट्यूब से देख लीजिए या आपके पास बुक है तो उसको प्रेफर कीजिए, but continue regularly topic wise आप एक एक सब्जेक्ट्स को कंप्लीट करके रखिए। मेरे नोट्स ctet के मैं जल्दी शेयर करने वाली हूँ, किस तरीके से मैंने बस एक कॉपी में ही सारे नोट्स बना रखे थे और उन्हीं का मल्टीपल टाइम रिवीजन करके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करके ctet बहुत ही अच्छे मार्क्स से क्वालिफाई आप भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से आपको ctet पढ़ना है। और वीडियो अगर हेल्पफुल लगी हो, ctet पढ़ने का मोटिवेशन आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, शेयर कर दीजिए बाकी अपने फ्रेंड्स के साथ में जो ctet कर रहे हैं, या फिर चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हो और भी अपडेट्स पाने के लिए। Thanks for watching. Comment कर लीजिएगा अगर कोई भी ctet से रिलेटेड डाउट हो, मैं डेफिनेटली ट्राई करूंगी कि आपको तुरंत के तुरंत रिप्लाई कर सकूं। Thanks for watching.